डूंगरपुर जिले में विधानसभा चुनाव के तहत राजनीतिक दल अब निर्दलीय नामांकन भरने वाले बागियों को मनाने में जुटी हुए हैं। इसी के तहत मंत्री महेंद्रजीत मालविया, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता दिनेश खोडनिया के नेतृत्व में कांग्रेसी नेता डूंगरपुर पहुंचे और बागी चुनाव लड़ने वाले नेताओं से मुलाकात कर समझाइश की, लेकिन बागियों के नहीं मानने पर उन्हें बेरंग ही लौटना पड़ा। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिलने से नाराज बागी होकर चुनाव में निर्दलीय ताल ठोकने वाले बागियों को कांग्रेस पार्टी मनाने में लगी है। इसी के तहत मंत्री महेंद्रजीत मालविया, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता दिनेश खोडनिया, कांग्रेस जिला अध्यक्ष वल्लभराम पाटीदार बागियों के घर पहुंचे। इस दौरान वरिष्ठ नेताओं ने चौरासी विधानसभा सीट से बागी होकर निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले पीसीसी महासचिव महेंद्र बरजोट से समझाइश की, लेकिन बरजोट नहीं माने और उन्होंने नामांकन वापस लेने से साफ इनकार करते हुए चुनाव में खड़े रहने की बात कही। वहीं पीसीसी महासचिव पद से इस्तीफा भी जिलाध्यक्ष को प्रदेश अध्यक्ष के नाम सौंपा, जिसके चलते वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं को बेरंग लौटना पड़ा। इसी के साथ मंत्री महेंद्रजीत मालविया, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता दिनेश खोडनिया, कांग्रेस जिला अध्यक्ष वल्लभराम पाटीदार डूंगरपुर विधानसभा सीट से बागी चुनाव लड़ने वाले बिछीवाड़ा प्रधान देवराम रोत से भी मिलने पहुंचे, लेकिन देवराम रोत का मोबाइल स्विच ऑफ था, जिसके चलते देवराम रोत से उनकी मुलाकात नहीं हो पाई, जिसके चलते यहां भी कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को निराशा हाथ लगी। इधर अगर दोनों सीट पर कांग्रेस से बागी प्रत्याशी निर्दलीय मैदान में होते हैं तो कांग्रेस को दोनों ही सीटों पर भारी नुकसान उठाना पड़ेगा।